आप्वाज दॉरा जालती वर्चुएल क्लास्रूम ट्रेनिंग माँ अप सवनू हर्दी स्वागत छे आजनो आपड़ो टौपिक रहाशे फिटर ट्रेड नो केस हार्डनिंग औने कार्बी राइजिंग अने यांतरिक गुणतर्मों ने पन बदली सकाई छे, तो ते हीटिंग प्रक्रियाने हीट ट्रीटमेंट कहवामा आवे छे, त्यार बाद आ हीट ट्रीटमेंट प्रक्रियानों हेतु सुचे, तो तेनों हेतु आपड़े जुईलेए, पहलू छे कि धातुना श्रक्चर नी ग्रेन सुधारवा माटे, धातुना श्रक्चर ने रिफाइन करवा माटे हीट ट्रीटमेंट नों यूस ततो है छे, बीजु छे तेनों हेतु छे धातुनी मसीन अबिलिटी सुधारवा माटे तेनों यूस ततो है छे, धातुनी कटिंग सम्ता ने वतारवा माटे तेनों अने कोल्ड प्रोसेसेज जिविके बैंडिंग, ट्विस्टिंग, फोर्जिंग वगेरे प्रग्रियामा उद्भवता अंतरिक श्ट्रेस अने श्ट्रेन एने दूर करवा माटे आ हीट ट्रिटमेंट अनिवार्या छे त्यार बाद धातुमा लागता घसारा तेमज काट सामे रक्षान मिरवा माटे आ हीट ट्रिटमेंट प्रोसेस नो उप्योग थतो आई छे तेमज धातुना इलेट्रिकल अने मेगनेटिक गुण धर्मो सुधारवा माटे हीट ट्रिटमेंट जरूरी छे तेमज श्टिल ने अंदर थी तेमज बाहर थी सकत के हाड बनहावा माटे हीट ट्रिटमेंट उप्योगी बने छे तेमज मेलेबिलीटी, डक्टिलीटी, हाडनेस अने टफनेस जिवा यांतरीक गुण धर्मो एलेके mechanical प्रोपटी ने सुधारवा माटे हीट ट्रिटमेंट नो यूस थतो ओए छे हवे आपड़े जोएसु हीट ट्रिटमेंट ना प्रकारों तो हीट ट्रिटमेंट ना जुदादुदा प्रकारों पड़े छे तेमा पैलो चे हाड़निंग, बीजो चे टेंपरिंग, तीजो चे एनिलिंग, चोथो चे नॉर्मलाइजिंग, अने पांचमो चे केस हाड़निंग या ताली मार्थी मित्रो आपड़ो इनो टॉपिक चे केस हाड़निंग अने कार्भीराइजिंग तो आपडे जुई लेए case hardening कौने के वाई और कार्बीराइजिंग इटले सुग तो सुप्रतम case hardening कौने के वाई तो case hardening मां job नी बहरनी सपाटी ने hard बनावा मां आवे चे ज्यारे त्यानी अंदरनी सपाटी नरम के tough रहे चे हामां हाडनिंग जुदू चे अने केस हाडनिंग जुदू चे हाडनिंग मां जौबने संपूर्ण रिते हाड करवा मां आवे चे जारे केस हाडनिंग मां एतलो तफाद चे के जौबनी बाहरनी सपाटी ने हाड बनावा मां के सकत बनावा मां आवती होई चे जारे तेनी अंदरनी सपाटी नरम अने टफ रहे चे अवे केस हाड़निंग क्यारे करवा मा आवे चे तो केस हाड़निंग ए सपाटी ए जोबनी सपाटी उपर करवा मा आवे चे के जेमा घसारो अने आगात बर वधारे लागता हो चे त्यानी 12 सपाटी उपर केस हाड़निंग करवा मा आउतु वह जे केस हाड़निंग नी फिगर आपड़े जुईल है तो त्याँ तमें जुईोहिश सकतो तो 1 1 सपाटी हाड करवा मा आविवह जे अन्य अन्धनी सपाटी સોफ्ट अने टफ होई छे, जे तमें फिगर मां आकरुती मां सारी रिते जोई सको छो अवे आपड़े जोई लेए केस हारडणिंग नी रितो तो केस हारडणिंग नी रितो आ मुझब छे, पैली छे कार्बिवाइजिंग, बीजी छे साइनाइडिंग, तीजी छे नाइटराइडिंग, चोथी छे फ्लैम हारडणिंग, अने पांच मी छे इंडक्शन हारडणिंग तो सब्व प्रतम आपड़े पैली रित जोई सु cruel केस हाडणिंच प्रतम रित चे कार्बिवाइजिंग, तो लो कार्बन च टिल, कई टिल मां कार्बन नी संक्या अने तैनी माच्छी औची ओचे तो लो कार्बन च टिल क्यावामा आवे चे तो लो कार्बन स्टेल नी सपाटी उपर अमुक उंडाई सुधी मा कार्बन नी मातरामा वधारो करी ने तेने हाड बनावानी क्रियाने कार्बी राइजिंग कहे छे तो आनी सपाटी नी अमु कुंडाई सुधी कार्बन नी मातरा के संख्यामा वधारो करवामा आवे छे अने तेने ते सपाटी ने हाड बना आमा आवे छे तेकरियाने कार्बी राइजिंग कहे छे अवे कार्बीराइजिंग ना बिजा तोन प्रकार पड़े छे अन्य तोन प्रकार पड़े छे पहलो प्रकार छे प्यक कार्बीराइजिंग तो आ पेक कार्बिराइजिंग कौने क्यावाई अने एमा सू होई छे एमा कई रिते सपाटीने हाड बनावी सकाई ते आपड़े जुईए तो पेक कार्बिराइजिंग मां काष्ट आयन ना बोक्स मां कार्बन युक पदार्थो जिवा के लाकडानो कल्सो हाड़कानो फुको अर्ध बरेला चामडा वगेरेने केलसियम बेरियम तथा सुडियम कार्बोनेटना मिर्ष्रन साथे मिक्स करीने बंद करीने बोक्स मां आवे छे ते तम्ये तालिमाति मित्रो आक्रुतीमा के फिगर मां पन जोई सको छो आ प्रमानेनु बोक्स बनावामा आवतु होई छे जयमा केलसियम बेरियम सोडियम तथा कार्बनिक पदातोनु मिर्ष्रन राखोमा आवतु होई छे हवे लो कार्बन स्टिल ना जोबने 900 डिगरी टेंपरेजरे तापमाने गरम करीने आ जणावेल बोक्स मां ठंडो पाड़वामा आवे छे तो तेनु परिणाम सुथाई छे के तेनी बहारनी सपाटी उपर कार्बन जामे छे कार्बननु एक लेयर बनी जतु होई छे अने आर इतनी मदती तेमा एक थी 2 mm सुधी नी उणड़ाई मा कार्बन जामे छे अने तेटली आपड़े हार्डनेस प्राप्त करी सक्के छे तो आधायू प्यक कार्बी राइजिंग अब कार्बी राइजिंग नो बिजो प्रकार छे गेस कार्बी राइजिंग तो गेस कार्बी राइजिंग मा गेस कार्बी राइजिंग नी भट्टी मा लो कार्बन सुधील ना भागो ने कार्बन यूगत गेस नी हाजरी मा नी समय के चोकस समय माटे राखवाती त्यानी बाहर नी सपाटी उपर कार्बन चामे चे कार्बन नू एक लेयर बनी जतू ओई चे अने आर इतनी एक एमेम सुधी नी उंडाई मा आपड़े हार्डनिंग करी सके चे अई या खास ध्यान राखवा जो चे के पेक कार्बी इक थी बे एमेम सुधी नी उंडाई मा आपड़े हार्डनेस मेरल सकता दा जारे गयस कार्बी राइजिंग मा एक एमेम सुधी आपड़े उंडाई सुधी हार्डनेस मेरल सके चे अवे कार्बी राइजिंग नो तीजो प्रकार पड़े चे लिक्यूड कार्बी राइजि ते जोबनी बाहर नी सपाटिव पर कार्बन नुँ पडजामी जतु होई चे अने आरी ते कार्बिराइजिंग करी सकाई चे तो आथ यू लिकविड कार्बिराइजिंग त्यार बाद के साड़निंग नो बिजो प्रकार चे साइनाइडिंग तो आपड़ी जुए टालिमार्धिमित्रोव साइनाइडिंग माँ शुञाँ चे अने कई रिते प्रोसेस थी तेनी हाडनेस मां वथारों करी सक्के चे तो साइनाइडिंग बात बात मां सोडियं साइनाइड, सोडियं कार्बोनेट अने सोडियम कलोरैड नुमिष्ण आवे चे त्यामा लो कार्बन स्टिल के जमा कार्बन नू टकावारी ओची होई चे त्यावा लो कार्बन स्टिल ने 800-850 डिग्री सेस्ट तापमाने गरम करीने आ मिस्टन मा डुबाडी ने ठंडो पाडवामा आउतो होई चे चैना ती त्यानी बाहर नी सपाटी उपर 0.15 सुधी नी उंडाइ मा केस आड़नीं मेरी सकातू होई चे तो आत यू साइनाइडिंग मा जबनी बाहर नी सपाटी उपर 0.15 mm सुधी नी उंडाइ मा केस आड़नीं मेरी सकाई चे अवे next टाइप चे नाइट्राडिंग तो लो एलोस्टिल ना भागो ने एमोनिया गेस न आअपवां ने गरम करवां मा आवे, तो तयानी बहार नी सपाटी उपटर 0.4 mm शुदी नू, नैरोड़ गरम पढ़ से लिए, तो नियानी बहार नी शपाटी वुपटर हाड बनावी सक्के छे अवे next टाइप छे फ्लेम हाड़निंग तो आ फ्लेम हाड़निंग चुछे अने तेनू कई रित्ते पधतीमा हाड़निंग थतु होई छे ते आपड़े चुई ये तो फ्लेम हाड़निंग मा जोबने ओक्सी ऐसिटीलिंग तोर्च वडे कर्मी आपवा मा आवति होई चे अने साथे साथे तेनो तेमा पाणीनों स्प्रे करीकरीने तेने थंडो पाड़वा मा आवे चे तुमे तालीम हाथीं वीतरों फिगरमा आपन जोही सको छो फिगरमा सोप्रथम चे वर्नर जेनाती घर्म पद्धोर अबे आना पद्धोर शुम्हानीःқ सबूसें इंड़क्शन हाडनिंग सुओ आज़े अने गई रीते हाडनिंगमा वधारों करी सक्केशे और आप अध ergतीमा इंडिकेट करव seeks आप अध ظने मा इंड़क्शन मसिनों उप्योग थाई थाई चे एक इंड़क्शन कोईल नों यूस थाई चे तेमा आसरे बे हजार थी पच्ची सो इलेट्रोन पर सेकंड जेतलो करंड के विद्युत पसार करवामा उतो होई चे जेती जोबने गर्मी मर्ती होई चे अने तेने साथे साथ ठंडो पाडवामा आवे चे पानीनो स्प्रे करीने तेने ठंडो पाडवामा आवे चे तेथी मात्र 5-10 सेकंड नी अंदर 3 mm नी उंडाई सुधी जोब ने हाड बनावी सकाई चे ताली मात्र मित्रों तमें फिगर मां आकृती मां जुई सको जो तेम इंडक्षन कोईल नी अंदर जोब ने राखवामा आवे चे अने इंडक्षन कोईल माती 2500 इलेट्रों पर सेकंड जेतलो वित्युत प्रवा पसार करवामा आवे चे अने जोब ने गरम करवामा आवे चे अने त्यार बात तेने ठंडो पड़वामा आवे चे जेती 15-10 सेकंड नी अन्दर तेने तोन एमेम सुधी नी उनडाई मा जोब ने हाड बनावी सकाई चे तो आँ थायू केस हाड़निंग अने कार्बी राइजिंग चेप्टर तो एया रजा लोग अचे अप्टर मा बस आतलूज असा करूज के तमने अवड़ी काई वासे ठेंक्यू